नमस्कार, सुप्रभात। आप सुन रहे हैं Jk News Network और मॉर्निंग बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ प्रभा शर्मा। झारखंड वासियों को घरों में ही होली मनानी होगी। सार्वजनिक स्थानों पर होली मनाने पर रोक होगी। राज्य में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए शुक्रवार को गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने नई गाइडलाइन जारी की। इस गाइडलाइन के अनुसार झारखंड में सार्वजनिक स्थानों पर होली, सरहुल, शब बारात, चैती नवरात्र, रामनवमी और ईस्टर मनाने पर राज्य सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है। सरहुल और रामनवमी का जुलूस भी नहीं निकलेगा। सभी प्रकार के जुलूस पर रोक लगा दी गई है। साथ ही मधुपुर में होने वाले उपचुनाव के लिए भी पूर्व से जारी शर्तों का पालन करने को कहा गया है, जबकि धार्मिक स्थल में पूर्व की तरह शर्तें लागू रहेंगी। नई गाइडलाइन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ आपदा प्रबंधन एक्ट और आईपीसी की धाराओं के तहत कार्रवाई होगी। हरमू बिजली ऑफिस के सामने विद्यानगर मोड़ पर तीन लुटेरों ने अपर बाजार के जेवर व्यवसायी जितेंद्र वर्मा से 20 लाख रुपए के जेवर लूट लिए। घटना शुक्रवार सुबह साढ़े छह बजे की है। जितेंद्र वर्मा जेवर लेकर कोलकाता से ट्रेन से रांची लौटे थे। स्टेशन से वो स्कूटी पर भाई अनीश वर्मा और एक कर्मचारी ईश्वर भगत के साथ अपने घर विद्यानगर जा रहे थे। जैसे ही वो विद्यानगर जाने वाली सड़क पर मुड़े कि बाइक पर आए तीन लुटेरों ने उन्हें रोक लिया। दो लुटेरों ने पिस्टल तान दी और जेवर से भरा बैग छीनकर भाग निकले। जितेंद्र ने तत्काल अरगोड़ा पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने सभी पीसीआर को अलर्ट किया, लेकिन अपराधी पकड़े नहीं जा सके। जितेंद्र ने बताया कि उनसे 450 ग्राम सोने के जेवर लूटे गए हैं, जिनकी कीमत करीब 20 लाख रुपए है। अनीश वर्मा ने इस संबंध में एफआईआर दर्ज कराई है। पुलिस उनके कर्मचारी ईश्वर भगत से पूछताछ कर रही है। थाना प्रभारी विनोद कुमार ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है, अपराधी जल्द ही पकड़े जाएंगे। थर्ड न्यूज, हजारीबाग शहर के हुरहुरु बाबा पथ मोहल्ले में शुक्रवार को दिल दहला देने वाली घटना घटी। एक महिला ने 6 और 8 साल की दो मासूम बहनों के साथ जुल्म की सारी हदें पार कर दी। बच्चियों का कसूर सिर्फ इतना था कि पालतू कुत्तों के साथ खेलते समय कुत्ते को थोड़ी चोट लग गई थी। मालकिन आशा चौधरी ने पहले दोनों बच्चियों को छड़ी से पीटा, फिर हाथों पर जगह-जगह ब्लेड से काट दिया। चाइल्ड लाइन की टीम ने दोनों बच्चियों को हजारीबाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया। चाइल्ड लाइन वॉलंटियर स्वीटी ने बताया कि बच्चियों को सीडब्ल्यूसी के सामने पेश किया जाएगा। सीएनटी एसपी एक्ट के संशोधन का विरोध करने और पत्थलगड़ी के आरोप में दर्ज केस वापस होंगे। गृह विभाग के इस प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंजूरी दे दी है। अधिसूचना जारी होते ही सभी मुकदमे वापस हो जाएंगे। रघुवर सरकार के कार्यकाल में ये मुकदमे मुख्य रूप से पांच जिलों सरायकेला, खरसावां, खूंटी, चाईबासा, दुमका व साहिबगंज में दर्ज किए गए थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शपथ ग्रहण के बाद 29 दिसंबर 2019 को कैबिनेट की पहली बैठक में ही इन लोगों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने का फैसला लिया था।
कैबिनेट के फैसले के बाद गृह विभाग ने राज्य के सभी जिलों के डीसी को पत्र भेजकर मुकदमा वापसी के लिए प्रस्ताव भेजने को कहा था। इसके बाद संबंधित जिलों ने ये प्रस्ताव गृह विभाग को भेजा था। पत्थलगड़ी को लेकर जिले में त्रिस्तरीय समिति का गठन किया गया था। डीसी इसके अध्यक्ष थे, जबकि एसपी और लोक अभियोजक को सदस्य बनाया गया था। पांच जिलों से मिले प्रस्ताव पर सरकार ने मुकदमा वापस लेने का फैसला किया था। झारखंड में महिलाओं और बच्चों के खिलाफ होने वाले अपराधों, खासकर यौन अपराधों की रोकथाम के लिए सरकार जल्द ही सख्त कदम उठाने जा रही है। इसके लिए आंध्र प्रदेश के दिशा एक्ट की तर्ज पर झारखंड अपराध विधि संशोधन अधिनियम लाने की तैयारी चल रही है। इसका ड्राफ्ट तैयार हो गया है। इस एक्ट के लागू होने के बाद दुष्कर्म और सामूहिक दुष्कर्म की घटनाओं में एक महीने के भीतर जांच और सुनवाई पूरी करनी होगी। इसमें दोषियों को कम से कम समय में उम्र कैद से लेकर फांसी तक की सजा हो सकती है। इसके लिए एक्ट में भी संशोधन किया जाएगा। दरअसल राज्य में साल दर साल दुष्कर्म की घटनाओं में लगातार तेजी में बढ़ोतरी हो रही है। लाख कोशिशों के बावजूद इस पर अंकुश नहीं लगा पा रहे हैं। इसी को देखते हुए ये कानून लाया जा रहा है। सरकार का मानना है कि ये कानून बन जाने के बाद ऐसे अपराधों को अंजाम देने वाले अपराधियों पर तय सीमा में कठोर कार्रवाई होगी। इसका खौफ अपराधियों पर दिखेगा, वे अपराध करने से बचेंगे। इससे राज्य में कानून व्यवस्था में भी सुधार होगा। पूर्व डीजीपी जीएस रथ ने कहा कि ये सरकार का बेहतर कदम है, लेकिन जांच एजेंसियों को आपस में तालमेल बनाकर काम करना होगा। तो ये थी अब तक की कुछ अहम खबरें। दिन भर की ऐसी अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ Jk News Network.